नमस्कार बहुत सागत है आपका बुद्वार का दिन भगवान स्री गनेश का दिन है स्री गनेश यानि किसी भी कारे का सुभारम्र करने वाला दिन परानिक मानेता के अनुसार जो बुद्धी के देव हैं गनेश जी उनको दुर्वा अतिप्री है और बुद्वार का दिन उनका दिन है तो अगर आप हर बुद्वार दुर्वा दल उन्हें अर्पित करें तो जीवन की सभी से परिसानिया समात होती है लेकिन सिर्फ तीन बुद्वार एक महा परियोग कर ले तो आपके जीवन में कभी कोई परिशानी आएगी ही नहीं तो भगवान गनेश प्रथम पुझ बिग्न हर्ता देव हैं और किसी भी सुब मंगल कारे को करने के पहले इनकी पुझा होती है सास्त्रों में बुद्वार का दिन गनेश जी का दिन माना गया है और अगर आपकी कुंड़ली में बुद्ध दोस हो जो सारीरिक, आर्थिक, मानसिक परेशानी जो परेशान हो रहे हैं इन चीजों से कस्टों के निवारन के लिए बुद्वार के दिन बस एक ही परियोग करें अगर आप करज में फसे हैं, धन की मुस्किलें हैं आपके नौकरी वेबसाय में रुकावटे हैं, आपके अंदर की फिलिंग अच्छी नहीं है, तो कोई भी कारे करते हैं, बिगन बाधाएं आती है, तब बुद्धवार के दिन छोटा सा पड़योग आप अपने घर में ही करना शुरू करते हैं, आप तीन बुद्धवार भी कोई भी वेक्टी करेगा ये पड़योग, जावी त्री, आपको पता होगा, गरम मसाला होता है, जावी त्री, जावी त्री आपको लेनी है, आपको मार्केट में मिल जागा ज्यादा नहीं, पचास सौ ग्राम ले आईए, या दो फूल ले आईए, उसको तोड़ कर छोट बुद्वार के दिन, गनेज जी को अरपित करना सुरू कर दें, जैसे आप भोग लगाते हैं माल लीजिए, तो भोग वाले प्लेट में ही एक चुटकी रख दें, नहीं तो ऐसे ही आप गनेज जी की तस्वीर के सामने किसी पातर में रख दें, साम के समय उसको उठाईए और उठा कर रात में सोने के पहले, कुछ दिर पहले पूरे परिवार के साथ या सिर्फ आप ही उस जावित्री को परशाद के रूप में खा लीजिए, जावित्री को परशाद के रूप में आपको खाना है, और खाकर पाड़ी भी किस हो जाईए, और ये प्रियोग आप लगातार तीन बुद्दवार तक करे, या सिर्फ तीन बुद्दवार भी कर सकते हैं, लेकिन लगातार आप तीन बुद्दवार तक करे, तो बहुत अच्छा है, और खाईएगा जरूर परशाद के रूप में, आपके भागी के तमाम जो अवरोध है, उसका नास करेगा, भाग्योदे होगा, और गनेश जी की किपा से जीवन में कभी कोई बिगन बादाएं, आपको परिसान ही नहीं करेगी, गनेश जी बुद्दी के देव हैं, सुक के देव हैं, और बुद्दवार के दिन कुछ ऐसे कारे हैं, जो भूल कर भी नहीं करना चाहिए, और कुछ एक ऐसी वस्तु जिसको भूल कर भी मत खाईएगा, वर्ना आपका भाग ये कमजूर हो जाएगा, देखिए हर दिन किसी देवी देपताग को समर्पित है, तो आज हम गनेश जी का दिन बुद्दवार के बारे में जानते हैं, देखिए जो बुद्द ग्रह है, उनसे भी स तेज होती है, विग्न बाधाय जीवन की समाप्त होती है, लेकिन वहीं आप बुद्दवार के दिन हरे रंग की चीजें अगर खाना खाने में सामिल करें, जैसे की साबूत मूंग है, हरा धनिया है, साग है, ये सभी चीज हरी मिर्च है, फल में बुद्दवार को जैसे की भूल कर भी बुद्दवार के दिन पान मत खाईएगा, पान खाने से खुसियां नश्ट हो जाती है, तो बुद्दवार के दिन आप थर दिन खाए, पर बुद्दवार के दिन पान मत खाईए, बुद्दवार के दिन दूद को जलाना नहीं चाहिए, बहुत पहनिये पर इस दिन अगर आप नए जुते नए कपड़े खरीते हैं पहनते हैं तो आपको नए नए चीजे पहनने के खरीदने के संयोग बनते रहते हैं भूलकर भी घर की या फिर बाहर की किसी कन्या को मत दाठिएगा और दूसरा किन्नरों का मजाक मत उतारिएगा मत उड़ाईएगा बुद्वार के दिन और अगर बुद्वार के दिन किसी किन्नर से एक सिक्का आपको मिल जाता है तो आप बड़े भागेबाने संभाल कर रखिएगा खर्च मत कीजिएगा लड़कियों को मायके से बिदा भी नहीं करना चाहिए बुद्वार के दिन पुरूसों को ससुराल नहीं जाना चाहिए बुद्वार के दिन और बेहन बुगा बेटी को घर पर आमंतरित नहीं करना चाहिए बुद्वार के दिन वैसे तो इस दिन दात और बाल से समन्दी चीजे भी नहीं ख़िदी जाती जैसे कि तुथ पेस, तुथ ब्रस, बाल से कंगी, रिबन बेगर नहीं ख़िदना चाहिए लेकिन अगर आप बेटी की मा है यानि कि आपकी पुत्री है तो बुद्वार के दिन सीर नहीं धोना चाहिए ऐसा करने से लड़की का स्वास्त खराब होता है अगर आप बुद्वार को ब्रत करके गनेज जी की पुजा आरंब करें तो उत्तम है बुद्वार के ब्रत में नमक मत खाईएगा बुद्वार को गाय को आप हराचारा खिला है और बुद्वार के दिन जब आप हराचारा गाय को खिला है तो गाय का पाउंच चुकर आसिवाद जरूर लें और गनेज जी को गुड़ घी का भोग जरूर लगाईएगा और गाय को भी जरूर खिलाईएगा अब बुद्ध से जुड़ी समस्याएं भी गनेज जी की अराधना से समाथ हो जाती है और घर में खुसाली लाने के लिए गनेज जी की अराधना करना सबसे उत्तम है वैसे तो हिंदू धर्म सास्तरों की माने अगर तो सब्ताव के हर दिन किसी देवी देपता की पूजा होती है लेकिन जो बुद्धवार के दिन गनेज जी की पूजा होती है जो बुद्धी के देव हैं पर्थम पुज हैं सुबता के प्रतीक हैं उनकी पूजा करने से जीव और बुद्ध कमजोर होने से व्यक्ति सुंगने की सक्ति कमजोर होती है, स्किन की प्राब्लम होती है, गुपत रोग होते हैं, निर्नय लेने की छमता कमजोर हो जाती है, बेपसाय नोकरी ठीक से नहीं चलती। तो गनेज जी को मनाने के भी बहुत सारे उपाए हैं तो चलिए आज हम कुछ खास उपाए आपको बताएंगे आखिर वह कौन सा उपाए है सबसे पहली बात जाइफल एक तरह का मसाला है जाइफल में ही एक फूल होता है उसको बोलते हैं जावित्री तो जावित्री आपको मार्केट में मिल जाएगा ये फ्राइड राइस विगरे में डाला जाता है गर्म मसाला में आता है ये इसका गिंती तो जावित्री आपको मार्केट में मिल जाएगा आप थोरा स स्थान पर रख दें रोज एक चुटकी जावित्री गनेश जी को अर्पित करें और प्रसाथ के रूप में खाके घर से निकलें यकीन मानिए आपके हर कारें सिग्रता से बनेंगे और जीवन में कभी भी कोई परिसानी नहीं आएगी भागयोदय भी होगा लेकिन नेमित को एक चोटा सा परियोग बताएंगे और इसम यह है सिक्का का परियोग आपके एक सिक्का ले लें बुद्वार के दिन याद रखिए एक सिक्का और एक लॉंग अपने घर के तुलसी के पौधे की मिट्टी में इस सिक्का को अपने उपर से तीन बार वार कर मिट्टी में गाड़ दें लोंग और सिक्का जीवन की समस्याओं से परिसानियों से मुक्ति मिलेगी और वैसे तो यह सिक्का आप कुछ समय के बाद निकाल सकते हैं हर बुद्ध बार आप प्रयोग इसी सिक्के से कर सकते हैं और लोंग भी आप निकाल सकते हैं तो निकाल लीजे नहीं त किसी भी कारे को सुरुआत करते हैं तो संकट आता ही नहीं है और अगर आ जाए तब क्या करें कौन सा उपाई करें आज हम यह बताएंगे भगवान गनेश हमारे जीवन में समस्त जो तकलीफ है जो कठिनाईया हैं उनको दूर तो करते ही हैं साथ ही अगर इनकी हल्दी से जा हरिद्रा गनपती की पुझा करते हैं तो जीवन में तकलीफ आती ही नहीं है गनेश जी को प्रथम पुझनिये देपता माना जाता है और परतेक सूप कारे करने से पहले इनको इनका स्मरन करना इन्हें पुझा देना बहुत सूप माना जाता है अगर आपके घर के मुखे दरवाजे पर बाहर की ओर से गनेश जी की तस्वीर भूल कर भी ना बनाएं ना ही लगाएं बहुत लोग क्या करते हैं बाहर से टाइल्स बड़ा बड़ा लगा लेते हैं और आपको पता होना चाहिए कि गनेश जी के पीठ में दरिदता का बास होता है तो गनेश जी की पीठ आ गई आपके घर के अंदर की तरफ यानि घर में दरिदता और दूसरी बात गनेश जी तो कोई दरवान है नहीं जो आपने सामने में लगा दिया इसलिए गनेश जी की तस्वीर अपने घर में मुख्य दरवाजे के ठीक उपर अंदर की ओर से लगाएं ताकि ऐसा करने से जीवन में कोई तकलीफ हो ही नहीं सकती बड़ा सब से बड़ा तकलीफ से भी आप बहुत आसानी से बाहर आ जाएंगे और साथ ही अगर ये इस तरह से आप लगाते है न गनेश जी को तो आप देखिएगा एक से सबा मेहने में ही आपकी लाइफ चेंज हो जा ये ये सबकर करना भाता है चुनेस जी को आप हैता है अगर ये सी तिलक नहीं करेंगी पुरूस अगर आपके घर के जो भी हैं लड़का वह हल्दी से तिलक करते हैं अगर नित्य दिन गणेस जी को अइसा करने से शुभ क्रिपा भी मिलती है और जीवन में कोई कस्ट नही भी टल जाता है करेंगे कैसे हल्दी पौडर वाला थोड़ा सा पूजास्थान पे रखिए हल्दी से गनेश जी को तिलक कीजिए अब जो आपके उंगली में लगा रह गया खुद को तिलक कर लें हल्दी की गांट कम से कम दो या पांच गांट अगर आप पीले कपड़े में बांद कर गनेश जी को अरपित करते हैं किसी भी बुद्वार के दिन कम से कम एक ही बुद्वार के दिन कीजिए इसके फल ही बहुत निराली मिलते हैं आपको यानि यह वाला जो हल्दी है यह सिद्ध हो जाता है उन्हें गनेश जी के पास रहने दे या फिर धन अस्थान पर उठाके रख लें धन की कभी कमी नहीं होगी है हमने हल्दी के जो भी उपाय बताए और साथ ही आपको हमने जो बताया गनेश जी के बारे में आप करके देखें फिर हमें कमेंट के जरीए जरूर बताएं कि जीवन में चमतकार कितना हुआ हर हर महाद्व